जय सिया राम। आप सभी पर प्रभु श्री सीताराम जी की कृपा बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ चलिए आज के इस वीडियो में जानते हैं शमी के पौधे के बारे में। शमी का पौधा एक चमत्कारी पौधा होता है और इसके लगाने से क्या होता है तथा कहाँ लगाएं, घर के अंदर लगाएं, बाहर, तो शास्त्रों के अनुसार नकारात्मक ऊर्जा का जो प्रभाव है वो कम करता है और साथ ही साथ ये घर में सुख शांति समृद्धि लाता है। शनिदेव का ये विशेष प्रिय पौधा माना जाता है, पैसों की कमी भी नहीं रहती, शनिदेव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। और शनि की पीड़ा से बचने के लिए लोग वृक्षों के पास जाते हैं, ज्योतिषियों के पास जाते हैं, तो उनमें ये पौधा बहुत शुभ माना जाता है, बुरे प्रभाव को कम कर देता है, जीवन में उन्नति सुख समृद्धि लाता है। परंतु शमी का पौधा घर के अंदर ना लगाएं, लगाना हो तो बालकनी में लगाएं या आप घर छत के ऊपर लगाएं। और अगर आप घर के बाहर लगाते हैं तो बहुत ही शुभ होता है। अपने दरवाजे के पास शमी का पौधा मुख्य द्वार के दोनों तरफ भी लगा सकते हैं। इससे नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में नहीं जाएगी और धन धान्य की कमी भी नहीं रहेगी। शनि की पीड़ा से मुक्ति मिलेगी, साढ़े साती दूर होगी। और अगर शनिवार के दिन सरसों के तेल का आप दीपक जलाते हैं तो शनिदेव बहुत प्रसन्न होते हैं और शमी की पूजा से जीवन में सुख समृद्धि भी होती है। और जब कहीं जाएं तो शमी के पौधे को प्रणाम करके जाने से आ रही बाधा दूर हो जाती है और कार्य में सफलता भी मिलती है। शनिदेव तथा भगवान शिव का भी प्रिय है और गणपति महाराज को भी ये पौधा बहुत प्रिय है। जो इसके जो पत्तियां हैं अगर गणेश भगवान को सबसे पहले चढ़ाते हैं तो जीवन में आ रहे बार बार विघ्न जो है वो समाप्त हो जाते हैं और जीवन में सुख समृद्धि का वास होता है। तो आप इन नियमों का पालन कर सकते हैं। भगवान शिव को भी इसकी पत्तियां चढ़ाने से मोक्ष तक प्राप्त हो जाता है, ऐसा शिव पुराण आदि शास्त्रों में वर्णन इसका प्राप्त होता है। शमी के पौधे से बरकत आती है, समृद्धि आती है। यह एक पवित्र पौधा है और इसके लगाने से बहुत ही शुभ होता है। शमी के पौधे को छत पर दक्षिण दिशा में रखें, अच्छा होगा। और आप घर के मुख्य द्वार के पास भी शमी पौधा आप लगा सकते हैं सीधे ज़मीन पर, इससे शुभ और मंगल होगा। तो ये शमी के पौधे के बारे में जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, दोस्तों को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।